नमस्कार, मैं doctor Gajendra Gupta BBD government college Chimanpura Shahpura से बोल रहा हूँ। बच्चों, आज का ये जो वीडियो लेक्चर है बीएससी पार्ट सेकंड के बच्चों के लिए है और बीएससी पार्ट सेकंड में अपना इलेक्ट्रॉनिक्स का पेपर चल रहा है। इस इलेक्ट्रॉनिक्स के पेपर में अपन फ़िल्टर्स पढ़ रहे हैं और फ़िल्टर से पहले अपन ने दिष्टकारी पढ़ा है। आज के टॉपिक को समझाने के लिए कुछ मैं पुरानी बातें रिवाइज कर दूं जिससे कि आपको आज का टॉपिक अच्छी तरह समझ में आ जाए। अपन ने दिष्टकरण या दिष्टकारी पढ़े थे और दिष्टकारी एक इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक्स की डिवाइस थी छात्रों कि जो प्रत्यावर्ती धारा या प्रत्यावर्ती वोल्टता को अपने को एसी धारा एसी धारा या एसी वोल्टता को डीसी धारा और डीसी वोल्टता के अंदर परिवर्तित कर सकता है। दिष्टकारी में अपन ने देखे थे कि अर्धतरंग दिष्टकारी और पूर्ण तरंग दिष्टकारी दो थे, जिसमें पूर्ण तरंग दिष्टकारी काफ़ी अच्छी एसी को डीसी में चेंज करता है अच्छी मात्रा के अंदर 81.2% के आसपास। तो लेकिन ये जो दिष्टकारी हैं ये पूरी तरह से एसी और डीसी का जो मिक्सचर मिल रहा है अपने पास उसको ये अलग अलग नहीं कर पाते हैं। मतलब जो भी डीसी मिलती है आउटपुट के अंदर उसमें कुछ एसी की मात्रा मिक्स रहती है। इस वजह से इसमें से एसी को हटाने के लिए कुछ फ़िल्टर्स काम में लाए जाते हैं, जिसमें से एक आध फ़िल्टर अपन ने पहले भी पढ़ा है। आज जो फ़िल्टर की बात करेंगे वो करेंगे अपन एल अनुभाग फ़िल्टर, या इसको दूसरे रूप में चौक निवेशी L C Filter के नाम से जाना जाता है। 2018 के अंदर राजस्थान यूनिवर्सिटी में ये तीन नंबर का पूरा की पूरा इस पर क्वेश्चन आया था। इसका अगर अगर आप सर्किट डायग्राम देखें तो मैंने यहाँ एक सामने सर्किट डायग्राम बनाया है। ये एक ट्रांसफार्मर है, पूर्ण तरंग दिष्टकारी है, जिसमें दो डायोड हैं अपने पास, डी वन डी टू, ऊपर वाला डी वन मान सकते हैं, नीचे वाला एक डी टू मान सकते हैं अपन। और एल सी Filter इसमें जुड़ा हुआ है। एल सी Filter के रूप में प्रेरक कुंडली इंडक्टेंस कोइल एल जुड़ी हुई है और साथ में जो कि श्रेणी क्रम में जुड़ी हुई है परिपथ में, और एक संधारित्र जो कि पार्श्वपथ जुड़ा हुआ है सी, जिसको अपन यहाँ सामने बताया है। और इसके पैरेलल के अंदर एक लोड जुड़ा हुआ है आर एल, जिस पे अपन आउटपुट नापते हैं। तो यहाँ पहले फिल्टर्स की अगर थोड़ी सी बात करूँ मैं, तो मैं ये कह सकता हूँ कि जो प्रेरक कुंडली है इसमें अपन जानते हैं प्रेरक कुंडली की जो प्रतिघात है उसको अपन छात्रों X L is equal to omega L से बताते हैं, और ओमेगा का मतलब होता है टू पाई एफ एल। तो एक्स एल का मान आ जाता है अपने पास टू पाई एफ एल। और चूँकि डी सी के लिए अपन जानते हैं कि फ्रीक्वेंसी ज़ीरो होती है, इसलिए डी सी के लिए एक्स एल का मान ज़ीरो होता है। इसका मतलब ये होता है कि इस प्रेरक कुंडली में से जो डीसी धारा है वो आराम से प्रवाहित हो जाती है।
इसी तरह से अगर अपन संधारित्र की बात करें सी, तो एक्सी की जो धारितीय प्रतिघात होती है छात्रों, उसको अपन वन अपॉन ओमेगा सी से बताते हैं, पहले भी मैं बता चुका हूँ इसको। और इसका मतलब हो गया ये one upon two pi F C, और चूँकि डी सी के लिए F is equal to zero, तो इस अवस्था के अंदर एक्स सी का मान अनंत हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि प्रेरित कुंडली में से जो डीसी धारा है आसानी से बिना किसी रुकावट के प्रवाहित हो सकती है, लेकिन एसी को रुकना पड़ता है। इसी तरह से सी के अंदर से मतलब संधारित्र में से डीसी नहीं प्रवाहित हो सकती, क्योंकि उसके लिए धारितीय प्रतिघात का मान बहुत ज़्यादा अनंत के आसपास हो जाता है, लेकिन एसी उसमें से प्रवाहित हो जाती है। तो इसलिए यहाँ अगर आप देखो एल और सी के बीच में जो संधि बिंदु है वहाँ पे जो भी करंट मिलती है अपने को, वो करंट में जो एसी करंट है वो संधारित्र में से आराम से निकल जाती है, लेकिन डीसी करंट नहीं निकल पाती और ये डीसी करंट जो है वो लोड पे पहुँच जाती है। इस तरह से अपन ये कह सकते हैं कि एक उपपथ जो उर्मी का फैक्टर्स हैं, जो उर्मी का फैक्टर्स हैं स्पंदमान वोल्टता के, उनको एक उपपथ मिल जाता है, वो सी से वापस पहुँच जाते हैं ट्रांसफार्मर में और वापस वो दिष्टकारी के रूप में उसका दिष्टकरण होता है और अपने को पुनः प्राप्त होती है। लेकिन जो डीसी धारा है वो अपने को लोड पे मिलती है और इस लोड पे अपन कोई भी वोल्टा वोल्ट मीटर लगा के अपन इसको अपन मेजरमेंट ले सकते हैं, नाप सकते हैं। और इस तरह से जो अपने को पूर्ण तरंग दिष्टकारी एसी को डीसी में बदल रहा था, जो भी बदला उसने, उसको और अपन ने प्यूरिफाई कर लिया इस एलसी फिल्टर को लगा के। उसमें जितनी एसी का भाग था उसको कोशिश की काफ़ी कुछ तक उसको हटा दिया और इससे अब जो अपने को जो डीसी वोल्टा या जो डीसी धारा मिल रही है वो पहले की तुलना में बहुत अच्छी मिलती है। ये तो बात हुई छात्रों थ्योरेटिकली, लेकिन अगर इसी को अगर अपन इसको मैथमेटिकल रूप से अगर अपन देखना चाहें तो मैथमेटिकल रूप से मैं अपन को यहाँ बता दूँ यहाँ पे कि जैसे ये समीकरण बताइए ऊपर आपको कि पूर्ण तरंग दिष्टकारी से प्राप्त स्पंदमान वोल्टता के जो फूरियर प्रसार से जो समीकरण प्राप्त होती है उसको V naught is equal to two E M upon pi minus four E M upon three pi cos two omega and so on, इस तरह से मिलती है। जो पहला भाग है इस समीकरण में ये एक्चुअली के अंदर दिष्ट वोल्टता को दर्शाता है जिसका मान two E M upon pi है। इससे अगर अपन धारा का मान निकालें डीसी धारा का, तो आर एल का मान लोड प्रतिरोध का मान का भाग देके समीकरण ग्यारह से अपन इसमें I D C भी प्राप्त कर सकते हैं। जो बाकी के जो मान है वो बाकी मान जो है अपन ये कह सकते हैं <clears throat> ये जो है चतुर्थ संतान, ये द्वितीय संनादियाँ या हार्मोनिक्स को बताते हैं। मतलब इसकी ये एक जनरल भाषा में बात करें तो अपन कह सकते हैं कि वह इसी पार्ट को बताते हैं। और चूँकि जो सेकंड पार्ट है वो सबसे ज़्यादा मजबूत होता है दूसरों की तुलना के अंदर, तो उसकी इसलिए अपन इसको समीकरण बारह के द्वारा इसको बताया अपन ने E A C is equal to four E M upon three pi cos two omega की तो बताएं। अगर अपन इसके अंदर उर्मी का धारा का मान निकालें और उर्मी का धारा को अपन ये बता सकते हैं I E I A C is equal to E A C upon two omega L minus one upon two omega C. यहाँ जो टू ओमेगा चल रहा है ओमेगा के स्थान पे, वो इसलिए चल रहा है क्योंकि सेकंड पार्ट के अंदर अगर आप देखोगे तो अपने पास कॉस टू ओमेगा टी है, तो इसलिए एक्स ए का मान भी one upon two omega C होगा और एल और एक्स एल का मान भी टू ओमेगा एल होगा। उन दोनों को काम में लिया है और दोनों से मिलके एक परिणामी प्रतिघात बनती है, इसका मान है जिसको कि अपन two omega L minus one upon two omega C के द्वारा बता सकते हैं। अतः जब उर्मी का धारा आई ए सी निकल ली तो अपन मैं यहाँ पे ई ए सी का मान अगर मैं रख दूंगा समीकरण बारह से, तो अपने को नेक्स्ट समीकरण मिल जाती है आई ए सी की कि eight E M omega C upon three pi cos two omega, इसका मान अगर अपन रख दें तो नेक्स्ट देखो नेक्स्ट कागज़ पे तो अपने पास ये इक्वेशन मिल जाती है कि I A C is equal to eight E M into omega C upon three pi bracket में four omega square L C minus one और ऊपर कॉस टू ओमेगा टी। इससे अपन ओमेगा धारा का वर्ग माध्य मूल मान, जिसको कि अपन प्रभावी मान भी कहते हैं, उसका मान निकाल सकते हैं, जिसको कि अपन I dash R M S, मतलब पहले स्क्वायर किया ऊपर की राशि का आई ए सी का, फिर इसका मीन लिया, मीन लिया तो टोटल टाइम के लिए लिया तो जीरो टू टी पूरे साइकिल के लिए, और फिर इसका रूट कर दिया अपन ने, तो जो कांस्टेंट राशि है उनको तो बाहर निकाल ली और अंदर अपनी जो वैल्यूज़ मिली वो अपने को आठ E M into omega C upon three pi bracket में <clears throat> four omega square L C minus one into multiply one by root two. इस तरह से अपन उर्मी का धारा द्वारा संधारित्र सी के सिरों के मध्य अगर वोल्टता निकालें तो अपन लिख सकते हैं E dash R M S is equal to I dash R M S into संधारित्र की धारित्रीय प्रतिघात, जिसका कि मान one upon two omega C से अपन बता सकते हैं। इनकी वैल्यू रख दी I dash R M S की, तो अपने को इक्वेशन और लोड पर उर्मी का वोल्टता का मान निकालें तो ई ए सी के द्वारा अपन इसका समीकरण तेरह के द्वारा इसका मान जो है बता सकते हैं। अपन ये जानते हैं छात्रों कि उर्मी का धारा आर का मान, उर्मी का वोल्टता का प्रभावी मान अपॉन दिष्ट वोल्टता का मान, इनके रेशियो के द्वारा अपन बताते हैं। तो इसलिए अगर इन दोनों का वैल्यूज़ यहाँ रख दें, जो राशि कैंसिल होती है उसको अगर अपन कैंसिल कर दें तो अपने पास आर की वैल्यू समीकरण चौदह के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ अपन ये कह सकते हैं कि उर्मी का गुणांक लोड प्रतिबाधा अर्थात लोड धारा निर्भर नहीं करता है, लोड धारा पर निर्भर नहीं करता है, अर्थात तथा इसके मान को न्यून करने के लिए यह आवश्यक होगा कि four omega square L C का मान एक के सापेक्ष बहुत अधिक हो।
अतः four omega square L C is very very greater than one, तब उस केस के अंदर आर की वैल्यू जो आएगी zero point one one eight upon omega square L C के द्वारा बता सकते हैं। और अपन जानते हैं कि omega is equal to two pi F, तो इनकी वैल्यूज़ रख दें तो समीकरण पंद्रह से अपन रिपल फैक्टर की वैल्यूज़ जो है बता सकते हैं कि जबकि एल सी फिल्टर को काम में लाया जाता है। और इससे अपन ये भी कह सकते हैं कि आर का जो मान है, रिपल फैक्टर का मान, वह एफ स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती होगा, एल के व्युत्क्रमानुपाती होगा, सी के भी व्युत्क्रमानुपाती होगा। मतलब इनका मान जितना अधिक होगा उतना ही आर का मान कम आएगा और रिपल फैक्टर का मान जितना कम आएगा छात्रों अपन को पता है ये उतना ही अच्छा फिल्टर अब जो है जाना जाएगा। तो इस तरह से अपन एल सी फिल्टर के बारे में देखा आज अपन ने, उसको समझा, उसको पढ़ा। तो इसको आप देखिए, इसके नोट्स व्हाट्सएप ग्रुप पे मैंने शेयर कर दिए हैं, आशा है आप लोगों ने उसको पढ़ लिया होगा।